पीएम नरेंद्र मोदी ने 17 सितंबर को अपने तिहत्तरवें जन्मदिन और विश्वकर्मा जयंती के मौके पर पीएम विश्वकर्मा स्कीम लॉन्च की। इस योजना का पूरा नाम प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना है। इसके जरिए सरकार आने वाले सालों में पारंपरिक कौशल वाले लोगों की मदद करेगी। सरकार ने इस योजना के लिए तेरह हजार करोड़ रुपए खर्च करने का प्लान किया है। ये योजना अगले पाँच साल तक लागू रहेगी। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत कारीगरों और हस्तशिल्पकारों को विश्वकर्मा प्रमाण पत्र और पहचान पत्र दिया जाएगा। आगे बढ़ने से पहले विस्तार से जान लेते हैं कि पीएम विश्वकर्मा योजना आखिर है क्या। इस योजना के जरिए सरकार सुनार, लोहार और नाई जैसे पारंपरिक कौशल रखने वाले लोगों को कई तरह के फायदे देगी। इन 18 पारंपरिक कौशल वाले कारोबारों में कारपेंटर, नाव बनाने वाले, लोहार, ताला बनाने वाले, सुनार, मिट्टी के बर्तन और अन्य कारोबार शामिल हैं। इस योजना की खास बात यह है कि अगर कोई स्किल्ड व्यक्ति अपना खुद का कारोबार शुरू करना चाहता है लेकिन फंड की दिक्कत है तो वो इस स्कीम के तहत लोन के लिए अप्लाई कर सकता है। स्कीम में तीन लाख रुपए तक के लोन का प्रावधान किया गया है। बिजनेस शुरू करने के लिए पहले चरण में एक लाख रुपए का लोन दिया जाएगा। फिर बिजनेस को बढ़ाने के लिए दूसरे चरण में लाभार्थी को दो लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। लोन बेहद रियायती दर पर मिल रही है। इस लोन के तहत पाँच फीसदी का ब्याज दर लिया जाएगा। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना की जानकारी देते हुए बताया था कि इस योजना के तहत कारीगरों को प्रशिक्षित भी किया जाएगा। ये ट्रेनिंग दो रूप में दी जाएगी। पहली बेसिक ट्रेनिंग होगी और दूसरी एडवांस ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग के दौरान प्रशिक्षणार्थियों को रोजाना पाँच सौ रुपए की आर्थिक सहायता भी दी जाएगी। टूल किट खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए की वित्तीय मदद मिलेगी। इस योजना के तहत पहले साल में पाँच लाख परिवारों को लाभ मिलेगा और पाँच सालों में कुल तीस लाख परिवारों को इस योजना से लाभ मिलने का अनुमान है। अब जानते हैं कि पीएम विश्वकर्मा का फायदा लेने के लिए जरूरी शर्तें क्या हैं। सबसे पहले जो भी आदमी इस स्कीम का लाभ लेना चाहते हैं वो भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरी शर्त यह है कि इस योजना का फायदा उसे ही मिलेगा जो स्कीम के तहत सूचित 18 पारंपरिक कौशलों में किसी एक से जुड़ा हो। इसके अलावा उसके पास संबंधित ट्रेड में मान्यता प्राप्त संस्थान से सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। आवेदक की उम्र 18 साल से ज़्यादा और 50 साल से कम हो। योजना का फायदा उठाने के लिए लाभार्थी के पास आधार कार्ड, पैन कार्ड, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, पहचान पत्र, निवास प्रमाण पत्र, passport size photograph, bank passbook और एक वैध मोबाइल नंबर होना चाहिए। तो ये थी पीएम विश्वकर्मा योजना से जुड़ी जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आपके लिए ये सारी जानकारी जुटाई थी मेरे साथी प्रदीप यादव ने। देखते रहे पर्सनल फाइनेंस से जुड़े वीडियोस The Lallantop पर। मिलेंगे फिर, शुक्रिया।